नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है हेडलाइंस इंडिया का और इसका टाइटल है इस मुस्लिम ने उदयनिधि स्टालिन को दिया ऐसा जवाब पूरा देश देखता रह गया। तो जैसा कि आप सबको पता है कि एक, अब क्या कहूं मैं इन भाई साहब को, वैसे शब्द नहीं बोलने चाहिए, सिरफिरा बंदा है, मंत्री है राज्य सरकार में और स्टालिन के खानदान के हैं, उनके बेटे हैं सीएम साहब के, और उन्होंने सनातन धर्म को लेकर जो कहा है या उनकी पार्टी डीएमके की तरफ से जो लगातार बयानबाजियां की जा रही हैं और सैकड़ों हजारों लोग हैं, कुछ नेता हैं जो इस चीज़ को, उनके इस बयान को डिफेंड करने में लगे हैं। लेकिन खैर, किसी अप्पू पप्पू झप्पू के आने जाने से और कुछ बोलने से किसी का कुछ बिगड़ता नहीं है। सनातन का तो खैर बिगड़ना बहुत दूर तक की बात है। पिछले हजारों सालों में हजारों लाखों लोग आए सनातन को मिटाने के आ, सपने को लेकर और सबका सपना जो है चूर चूर मिल गया। वो चाहे लुटेरे रहे हों पहले के, इस्लामिक इन्वेडर्स रहे हों, वो आज उनकी हालत देख लीजिए, उनके देशों की हालत देख लीजिए। चाहे मुगल रहे हों, मुगलों की भी देख लीजिए, आज कोई नाम तक लेने वाला नहीं है। बाकी कुछ ऐसे हैं जो जैसे ब्रिटिशर्स थे, उनका भी यही था, आज उनका भी हाल देख लीजिए क्या है, हमसे भी गए गुजरे, उनकी इकॉनमी हो चुकी है। तो खैर, सपनों को लेकर बहुत आए, लेकिन बचा रहा सनातन अभी तक है, था भी और आगे भी हजारों साल तक रहेगा। खैर चले देखते हैं कि एक मुस्लिम ने उदयनिधि स्टालिन के बयान पर क्या बोला है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं हेडलाइंस इंडिया। मेरा नाम है विनोद शर्मा। तमिलनाडु के सीएम के बेटे ने एक ऐसा बयान दिया है जिस बयान को लेकर अब पूरे देश में कह सकते हैं कि हलचल है। उदयनिधि स्टालिन का यह कहना है कि सनातन जो है वो एक ऐसा धर्म है जिसको मिटाना होगा, यानी कि सनातन धर्म जो है उसकी तुलना जो की गई है वो डेंगू, मलेरिया जैसे बुखार और कोरोना जैसी बीमारियों से करते हुए उन्होंने ये कहा कि सनातन को कम ही नहीं करना बल्कि सनातन को जड़ से खत्म करना पड़ेगा। इसी पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मुस्लिम स्कॉलर वजाहत गुज्जर साहब हैं, मुफ्ती साहब हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सर, हालांकि ये सवाल आपसे करना मैं इसलिए लाजमी समझा, आपके पास इसलिए आया क्योंकि जो क्वेश्चन उन्होंने उठाया है, जो उन्होंने बयान दिया है, उस बयान को लेकर आप क्या सोचते हैं? क्योंकि आप हालांकि मुस्लिम स्कॉलर हैं, लेकिन आपकी जो पहचान है, आपकी उठबैठ है, आपकी जो बातचीत है, वो तमाम सनातन के मानने वालों के बीच भी है। क्या कहेंगे सर, किस तरीके का बयान है ये?
अब ये तो मैं कहूँगा कि सस्ती शोहरत वाली बात है। सनातन जो है वो दुनिया का हज़ारों लाखों साल पुरानी परंपरा है, उसको खाली से एक मज़हब कहना भी मैं ठीक नहीं समझता हूँ। और हर भारत में, भारत का रहने वाला हर वासी, हर भारतीय, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, वो सब सनातनी है। सनातन भारत का कल्चर है, सनातन भारत की परंपरा है। और सनातन तो ख़त्म नहीं होगा, लेकिन इस तरह की जो गंदी सोच के लोग हैं वो जल्दी ख़त्म होंगे। मुझे नहीं पता वो किस मज़हब से आते हैं और उनका क्या मज़हब होगा। मुझे लगता है कि ऐसे लोगों का कोई मज़हब होता भी नहीं है। या तो उन्होंने सनातन को पढ़ा नहीं या समझा नहीं या पढ़ने की कोशिश नहीं की, या वो जानबूझकर ऐसी घटिया बातें कर रहे हैं जिससे कि देश में नफरत का माहौल बढ़े। हो सकता है उनको वहाँ उनकी पार्टी को या उनके पिता श्री को या उनको, चूँकि वो खुद भी मंत्री हैं, इसका कुछ फ़ायदा होता हो इस बात के बोलने का। अदरवाइज़ मैं इस बात का मतलब बहुत दुर्भाग्य है ये हम सब लोगों का कि सनातन के देश में सनातन ही के खिलाफ लोग बातें कर रहे हैं।
सर क्या कहेंगे, अभी आपने मज़हब की बात की, हम लगातार सुनते आते हैं जब भी कहीं चीज़ें होती हैं, चाहे 15 अगस्त हो, 26 जनवरी हो, तो हम बच्चों को भी ये सिखाते हैं कि मज़हब नहीं सिखाता, आपस में बैर करना, हिंदी है और वतन हिंदुस्तान हमारा, और इस हिंदुस्तान में हर धर्म को मानने वाले लोग हैं। लेकिन अगर बात की जाए सनातन को मानने वाले, तो बहुतायत सनातन को मानने वाले लोग यहाँ पर हैं। ज़्यादातर अगर संख्या है तो वो सनातन को मानने वाली है। लेकिन अगर इसी बीच, क्योंकि 2024 का चुनाव भी है, एक तरफ 28 पार्टियों का गठबंधन चल रहा था, वहीं दूसरी तरफ एक सीएम के बेटे का इस तरीके का बयान, जबकि ये चुनावी समर है, चुनावी आ, साल है, इस पर क्या दर्शाता है सर?
देखिए, जितनी भी पार्टियों का ये ठगबंधन हो रहा है,
गठबंधन है सर,
नहीं ठगबंधन, ये ठग है, ये पब्लिक को इन्होंने ठगा है सबको। और मैं आपको, चलिए टॉपिक नहीं है आपका, लेकिन फिर भी कह देता हूँ एक बात
जी,
ये बहुत जल्दी से ये बहुत कच्चे धागे में पिरोया हुआ एक खोटा मोती है ये ठगबंधन, बहुत जल्दी से एक एक टूट के गिर जाएगा, क्योंकि सबके अपने स्वार्थ हैं। और जबकि मोदी जैसा नेता जिसका कोई तोड़ अब तो दुनिया में मैं समझता हूं कि दुनिया का बहुत बड़ा नेता है इस वक्त हमारा जो प्रधानमंत्री है, और वो भारतीय का जो भारत के लोग हैं उनको सम्मान मिला है और गर्व से वो लोग कहते हैं कि हमारे जो नेता है वो प्रधानमंत्री मोदी जी, वो इंटरनेशनल नेता है। तो एक तरफ तो वो हैं और एक तरफ ये लोग हैं, कुछ नहीं होने वाला, ये बात तो छोड़ दो आप। बहरहाल बात सनातन की हो रही है।
जी।
देखिए, मैं सनातन में इस देश में 130 करोड़ की आबादी तकरीबन है, 100 करोड़ से ज़्यादा लोग सनातन के मानने वाले हैं।
जी।
मैं सनातन के बड़े लोगों में आता जाता हूँ, उठता बैठता हूँ। सनातन सुकून, इत्मीनान, मोहब्बत, भाईचारा, और अगर 100 करोड़ देश के लोग, जिस देश में 100 करोड़ लोग एक ही परंपरा को मानने वाले हों, एक ही मजहब को मानने वाले हों, तो अगर वो वाकईतन उनका दिमाग काम ना करे तो देश के हालात क्या होंगे, इस पर क्यों नहीं सोचता कभी? वो मुसलमान, वो सिख, वो ईसाई जिनकी जहनीत ख़राब हो चुकी है सनातन को लेकर के, वो इस बात पर क्यों नहीं गौर करते कि सनातन के लोगों की तरफ से हमें कोई तकलीफ नहीं, जब तकलीफ होगी तो देश के अंदर जो हालात होंगे उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती है। अब जैसा ये कोई बदतमीज़ आदमी जो भी है, कोई मैं तो जानता नहीं उसको कौन है, सुना है मैंने बस, तो इस तरह के बदतमीज़ लोगों के लिए चाहिए कि जो देश के 100 करोड़ लोगों की इज्जत पर हमला कर रहा है, मैं कहता हूं देश की इज्जत पर हमला कर रहा है। <clears throat> तो मैं सनातन के लोगों ने हमेशा बड़े होने का सबूत दिया, बड़प्पन का सबूत दिया है, और सनातन के लोग शांति, अमन, इत्मीनान में विश्वास रखते हैं।
जी। लेकिन आप नहीं मानते कि जैसे कि अभी गठबंधन की भी बात करी, हालांकि ये टॉपिक नहीं है, लेकिन बड़ा सवाल ये भी है।
अगले सवाल का जवाब सुने उससे पहले मैं एक चीज़ और इसमें ऐड ऑन कर देना चाहता हूँ। आप ज़रा सोचिए कि पाकिस्तान एक मुस्लिम बहुल देश है, 98%, 95% जो भी कह लें, वहाँ पर मुसलमान रहते हैं, इस्लाम को मानने वाले रहते हैं। अब आप सोचिए कि क्रिश्चियंस जो थे वहाँ पर जड़ांवाला में, अभी तक ये साबित नहीं हो पाया है कि वो पर्चे उन्होंने छपवाए, लेकिन उनके साथ क्या हुआ? 21-22 चर्च जला दिए गए, घरों से भागना पड़ा, और भी कई इलाकों से लोग छोड़ के भाग गए घर अपना रातों रात। अभी भी जारी है, जबकि ये बात साबित नहीं हुई है कि वहां पे ब्लास्फेमी हुई, किसकी शरारत थी, किसकी साजिश थी, ये अभी तक साबित नहीं हुआ है। लेकिन यहां तो वीडियो स्टेटमेंट मौजूद है, लेकिन तब भी स्टालिन जो हैं वो ना अपनी बात से पीछे हट रहे हैं, मतलब उनके बेटे उदयनिधि, और ना माफी मांग रहे हैं।
उल्टा और भड़काऊ बयान दिया जा रहा है। आप सोचिए कि जिस देश में करीब 100 करोड़ के नियर अबाउट हिंदू रहते हों, सनातन धर्म को मानने वाले रहते हों, लेकिन तब भी उनका कुछ हुआ नहीं और उनकी कम्युनिटी तो छोड़ दीजिए, उनका भी कुछ नहीं हुआ है। अब आप जरा पाकिस्तान से इसका कंपेयर करिए। मैं क्यों कहता हूं कि हम एक वाकई जो हमारा धर्म है वो बड़ा सहनशील धर्म है, बड़ा सहनशील धर्म है। हम इंक्लूसिव हैं, हम इंक्लूसिवनेस पर विश्वास करते हैं, हम सबको साथ लेकर चलने पर विश्वास करते हैं। आप मेरी बात समझ रहे हैं कि हमारा जो सोशल फैब्रिक है, हमारा जो देश है, वो कितना जबरदस्त तरीके से जुड़ा हुआ है। और हमें अगर कोई कार्रवाई करनी भी है उनके खिलाफ तो हम कानून के तौर पर जाएंगे। जो मेरे देश का कानून कहता है, जो मेरे देश के कानून में लिखा है, उसके हिसाब से फैसला होगा, उसके हिसाब से कार्रवाई होगी। लेकिन इनकी भी बात कहनी सही है कि आखिर कब तक लोग बर्दाश्त करेंगे। मान लीजिए ना, नहीं होना चाहिए ऐसा, ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए कहीं कुछ भड़क जाए, कुछ हो जाए, तो वो ना सिर्फ कम्युनिटी के लिए, दो कम्युनिटीज के लिए, बल्कि पूरे देश के लिए शर्मनाक बात होगी ना। ऐसा नहीं है कि कोई घटना हो जाएगी तो जी सिर्फ उनकी बदनामी हो, नहीं, उसमें पूरे देश की बदनामी होगी। और मुझे लगता है कि हम कभी ऐसा कोई काम करने की कोशिश नहीं करते हैं जिससे पूरा देश बदनाम हो, हमारे देश पर उंगली उठाई जाए या हमारे सनातन धर्म पर उंगली उठाई जाए। लेकिन सवाल यह है कि क्या सहनशीलता को कमजोरी समझा जाएगा? यह भी सवाल उठता है। लेकिन मुझे लगता है कि सहनशीलता और क्षमा करना बहुत बड़ा कदम है और हम इसी को मानने वाले हैं। तो अगर ये नहीं होता तो हम शायद हजारों लाखों सालों से हम सर्वाइव नहीं कर पाते, हम अडिग नहीं रहते, हम आज भी जहां थे वहीं हैं और वहीं रहेंगे।
कि एक गठबंधन बन रहा है I N D I A India के नाम से। और इंडिया में मैंने पहले भी कहा कि भाई बहुतायत अगर संख्या है, भाई 130 140 करोड़ की अगर संख्या है तो 100 करोड़ लोग जो हैं वो सनातन हिंदुत्व को मानने वाले लोग हैं। लेकिन जब 28 पार्टियां गठबंधन करती हैं, तिरसठ नेता मंच पर मुंबई में इकट्ठे होते हैं और वहीं एक सीएम जो कि इस पार्टी में, इस गठबंधन में शामिल हैं, उनके बेटे ऐसा बयान देते हैं, तो आपको नहीं लगता कि ये जो गठबंधन है इसकी अब परेशानियां बहुत ज़्यादा बढ़ गई? एक तरफ इंडिया की बात करते हैं, एक तरफ देश की बात करते हैं, लेकिन वहीं एक नेता का बेटा कहता है कि सनातन को ख़त्म करना है, सनातन को तो फिनिश्ड कर देना है।
देखिए, वो बोल तो ठीक ही रहा है, क्योंकि बात इंडिया की हो रही है, भारत की नहीं हो रही है। हम तो इस देश को भारत मानते हैं, भारत समझते हैं और ये भारत है और भारत रहेगा और भारत ही हमें प्यारा है। इंडिया शब्द लाए होंगे जहां से ये ले जाएं अपना वापस। और मैं तो इनको सीरियस ही नहीं ले रहा हूं। अब ये देखिए, जिस, जिस पॉलिटिकल लीडर को इतनी समझ ना हो, कि मुझे लोगों की इज्जतों का, लोगों की ख्यालों का सम्मान करना है कि नहीं। अभी देखा होगा आपने, लालू और राहुल जो है वो मटन बना के खा रहे हैं। ये लीडरशिप है इनकी।
रेसिपी सिखाई है ला, लालू जी ने राहुल गांधी जी को, चम, चंपारण मटन बनाने की।
हाँ, तो वैसे भी वो चूंकि शादीशुदा नहीं है, उन्होंने वीडियो में भी कहा है कि अकेला रहता हूँ, तो वो खुद शायद बनाते, तो लालू जी से सीखा है मटन। मैं तो यानी एक आप इसको लीजिए जोकर की तरह, आप इसको मजाक में लीजिए कि जो मतलब जिन लोगों के बड़े लीडर, बड़ी पार्टी है लालू जी की पार्टी, ये कांग्रेस भी बड़ी पार्टी है, उसके करता धरता है राहुल गांधी, जो लोग इस तरह यानी उन लोगों का भी सम्मान नहीं कर सकते कि हजारों इस इस देश में सनातन के नब्बे फीसद लोग ऐसे हैं जो मटन खाने में, मटन बनाने में, मटन को चखने में विश्वास नहीं करते, वो इसको जुल्म समझते हैं।
जी जी
तो ये क्या लीडरशिप है, क्या नेतागिरी हो रही है ये?
मैं मैं वजाहत साहब, मैं भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी तो मैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश गया था। वहाँ पर सहारनपुर के पास एक गांव था जो कि शामली ज़िले में मुझे लगता आता है, उसका नाम था भूरा। भूरा कंडेला के पास से ये यात्रा गुजरी। तो वहाँ पर जब हमने सुबह कवरेज करना शुरू किया तो वहाँ ग्रामीण लोगों ने इस भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जो वहाँ लोग लुके, उन्होंने जिस तरीके से वहाँ पर नॉनवेज बनाया, खाया, उस तरीके के वहाँ पर जो उसके पश छोड़े, जो उनका वेस्टेज था वो छोड़ा, वहाँ पर बड़ी नाराजगी दिखी मेरे को। ये क्या कहेंगे सर?
जाहिर सी बात है ये गंदगी है इन लोगों की, ये इन लोगों की गंदगी है। और भारत जोड़ो यात्रा नहीं थी वो, वो कांग्रेस और कांग्रेस की लीडरशिप अपना वकार जो उनका खोया हुआ इज्जत है उसको तलाश कर रहे थे। इन्होंने कश्मीर से कन्याकुमारी तक कोशिश की उसको तलाश करने की, मिला नहीं इनको। फिर इन्होंने ये पूरा सब जितने हैं चोर चोर मौसेरे भाई सब इकट्ठे हो गए हैं। और मुकाबला मैं अब मैंने कल अपनी फेसबुक पर एक पाकिस्तानी नौजवान की वीडियो शेयर की है, उसको सबको देखना चाहिए।
जी
उसने अपील की है भारतीयों से कि मोदी जी को वो एक मौका और दे दें वरना भारत पीछे जाएगा। और पूरी दुनिया मोदी जी की लीडरशिप को मान रही है, मोदी जी का लोहा मान रही है। और जल्दी से जी ट्वेंटी में आप देखेंगे कि पूरी दुनिया की ताकत आपको भारत में दिखेगी और उस सब की क़यादत हमारे प्रधानमंत्री कर रहे हैं। हमारे लिए इससे ज़्यादा गर्व की और फ़ख्र की बात हो ही नहीं सकती, इससे ज़्यादा सम्मान की बात हो ही नहीं सकती। तो इनका और मोदी जी का तो कोई मुकाबला ही नहीं है। मोदी जी के सामने ये टिकेंगे नहीं एक दिन भी।
नहीं, सनातन को जब ख़त्म कर देंगे तो टिक जाएंगे ना। उनका कहना है कि सनातन को बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए। सनातन के विषय में तो बात ऐसी होनी चाहिए कि जिस तरीके से डेंगू है, मलेरिया का बुखार चढ़ता है, उसको कम नहीं करना, उसको ख़त्म करना है। तो इनका भी कहना है कि ख़त्म कर देना चाहिए सनातन को। जब सनातन ख़त्म हो जाएगा तो मोदी जी अपने आप चले जाएंगे।
जो भी भारतीय है, जिसके बाप दादा भारतीय हैं, जिसका डीएनए भारतीय है, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, मैं बार बार कह रहा हूं, भाड़ में वो दफा हो, लेकिन जो भारतीय हैं वो जिस भी मजहब के हैं वो सब सनातनी हैं, सनातन की परंपरा में जीवित हैं और जीते रहेंगे और सनातन का सम्मान करेंगे।
हम्म।
सनातन ना कभी खत्म हो सकता, ना उसको खत्म किया जा सकता, क्योंकि ये लाखों साल से चल रहा है और इससे न जाने कैसे छोटे मोटे ये आए हैं लोग और चले गए हैं सनातन के खिलाफ बोलकर। मुझे पता नहीं इसका क्या फ़ायदा क्या नुकसान उनको होगा, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि भारत सरकार को, केंद्र केंद्रीय गृह मंत्री को उनके खिलाफ अच्छी ठीक ठाक कोई कार्रवाई करनी चाहिए, ताकि देश में इस तरह की नफरत भरी बात कोई ना कर सके, सनातन के सौ करोड़ लोगों का अपमान कोई ना कर सके। सनातन के लोग शराफत में, सनातन के लोग भले में जी रहे हैं, इसलिए हर उठाया गिरा आदमी कोशिश करता है कि सनातन पर हमला करके वो अपने आप को दिखा दे कि मैं कुछ ठीक ठाक आदमी हूँ, सस्ती शोहरत पाने की कोशिश करता है।
ऐसा क्यों होता है सर? क्योंकि इससे पहले जो स्वामी प्रसाद मौर्य हैं, जब वो भाजपा में थे तब उनको ना रामचरितमानस में कुछ दिक्कतें नज़र आई, ना हनुमान चालीसा में कुछ दिक्कतें नज़र आई, ना भगवत गीता में कुछ दिक्कतें नज़र आई। लेकिन जैसे ही वो समाजवादी पार्टी का दामन छाड़ पकड़ते हैं और साइकिल पर सवार हो जाते हैं, उसके बाद वो मंचों से कहते हैं कि रामचरितमानस को ये कर देना चाहिए, रामचरितमानस को वो कर देना चाहिए। आखिर ये सोच है क्या? एक कह रहे हैं कि सनातन को ख़त्म कर दो, एक कह रहे हैं रामचरितमानस को ये कर दो। ये सोच क्या कहलवा रही है और क्या ये इस तरीके की सोच को रखकर 2024 की गद्दी पर सीधी नजर है?
ये सब स्वार्थ के लिए आदमी करता है। रामचरित्र रामचरितमानस, गीता, तमाम धार्मिक किताबें जो भी हैं, ज्ञान की किताबें हजारों साल से वही हैं। बस आपको ये चश्मा बदलना है। अब ये चश्मा आप बदल करके आप उनको अपने हिसाब से देख लीजिएगा। आप ये महसूस करिएगा कि इस देश में दो तरह की लड़ाई है। अब कांग्रेस, मोदी, बीजेपी की लड़ाई नहीं है, अब धर्म और अधर्मियों की लड़ाई है। एक तरफ धर्म खड़ा है जिसको हमें निभाना है, सबको, हर भारतीय को निभाना है, और एक तरफ ये अधर्मी लोग हैं जो भारत को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, यहाँ की परंपरा को, यहाँ के लोगों को, यहाँ के इतिहास को, यहाँ के मजहबों को, यहाँ के प्यार को, भाईचारे को हर तरीके से ख़त्म करना चाहते हैं। तो अब ये बात जो है वो धर्मों में नहीं रह गई है, ये खालिस हिंदू मुसलमान में नहीं रह गई है। अगर टोटली इसको ऊपर से नीचे तक बांटेंगे, पूरे इतिहास पर नज़र डालेंगे, तो धर्म और अधर्म की लड़ाई है। धर्म देश के लिए मोदी जी निभा रहे हैं और उनकी पूरी क़यादत निभा रही है, और ये अधर्मियों का एक टोला है जिनको जब स्वार्थ पर टिकती है बात, वो रामचरितमानस और सब पर वो उंगली उठा सकते हैं। और उनके कुछ एक दो साथी और थे, जो अब कान पकड़ के फिर वापस हो गए हैं, उन पर भी नज़र रखिएगा।
चलिए, हमारे साथ मुफ्ती वजाहत गुज्जर साहब हैं और जिस तरीके से उदयनिधि स्टालिन का जो बयान आया उसके बाद हालांकि हलचल पूरे देश में है, लेकिन मुफ्ती साहब ने सीधा जवाब दिया है कि एक तरफ धर्म है और एक तरफ अधर्म है। धर्म की बात कौन कर रहा है, अधर्म कौन कर रहा है, ये देश की जनता को देखना होगा। आप भी इस खबर पे, इस वीडियो अपनी राय जरूर रखिए। कैमरामैन शिवम यादव के साथ विनोद शर्मा, दिल्ली से।
तो दोस्तों वीडियो आपने देख लिया और मुझे लगता है कि हर भारतीय, हर भारतीय जिसे अपने देश से प्यार होगा वो ये बात ज़रूर कहेगा जो वजाहत गुज्जर साहब ने कही। और मुझे लग रहा है वजाहत साहब पीएम मोदी के बहुत बड़े फ़ैन हैं और उनको बड़ा काम पसंद आ रहा है और मुखर भी हैं, आके बोल भी रहे हैं कैमरे पर, मतलब उनमें कोई डर नहीं है, ये नहीं है कि अरे ऐसा कैसा, ऐसा कैसे, नहीं। देखिए बात वही है कि जो सच्ची चीज़ सामने आंखों से दिख रही है उसे बोला जाना चाहिए, करना चाहिए। अब जो उदयनिधि स्टालिन ने जो बयान दिया है, इस पर जो कार्रवाई होगी, दो तरह से कार्रवाई हो सकती है इस पर। कार्रवाई इन द सेंस कि इस पर क्या करना चाहिए। एक तो उनके बयान को पूरे देश में फैलाना चाहिए, वैसे अब तक तो फैल ही गया होगा, लेकिन नहीं फैला है तो बार बार दिखाना चाहिए कि जिस देश में हिंदू बहुसंख्यक है, जिस देश में बहुसंख्यक सनातन धर्म को मानने वाले हैं, उस धर्म के खिलाफ देखिए कि क्या कहा जा रहा है। अब जरा इसका उल्टा कर दीजिए, आप इसको कहिए कि इस देश से इस्लाम को मिटा देना है, इस देश से क्रिश्चियनिटी को मिटा देना है, इस देश से इनको मिटा देना है। आप सोचिए कि क्या होगा। यही विपक्ष उठ के खड़ा हो जाएगा, देखो कैसे कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो सुनिए भाई साहब, स्टालिन साहब, ये देश ना आपका है ना आपके बाप का है, ये देश हमारा है, हम भारतीयों का है। इसमें सिख भी हैं, इसमें मुसलमान भी हैं, इसमें हिंदू भी हैं, इसमें जैन भी हैं, इसमें सब सब हैं इसमें। और उन भारतीयों के रहते तो आपका मंसूबा पूरा नहीं हुआ है। तो दो बातें मैं कह रहा था ना कि दो तरीके जवाब देने के। पहला तरीका तो जनता खुद देगी इलेक्शन के जरिए, क्योंकि वहां ताकत अपने पास है वोट देने की। तो ये याद रखिए कि वोट किसे देना है, ठीक है। दूसरी चीज है कानूनी कार्रवाई। मुझे लगता है कि उदयनिधि स्टालिन और ऐसे बयान देने वाले, मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा कि जो सनातन के खिलाफ बयान दे रहा है, ऐसे हर धर्म के खिलाफ जो लोग बयान देते हैं उनके खिलाफ केस होना चाहिए। मेरी बात समझिए, ये किसी एक धर्म की बात नहीं है, ये एक परंपरा कायम हो गई है करने की। और यकीन मानिए, मुझे तो लगता है कि अगर सोचिए कि अगर इस्लाम के खिलाफ इस तरह का बयान दिया गया होता तो अब तक तो पूरे देश में बवाल हो चुका होता।
आप सोचिए क्यों? क्योंकि सबको पता है कि भाई इस्लाम के खिलाफ आप जाकर बोलेंगे, उल्टा सीधा बकेंगे तो सारे लोग एकजुट हो जाएंगे। लेकिन सनातन के प्रति बोल रहे हैं तो उनको लगता है अरे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो देखिए दो रास्ते हैं, एक तो वोट का अधिकार है आपके पास, तो चुनाव होना है उसमें आपको बताना है भाई कि आपके पास किस तरह की ताकत है, और दूसरा जो है वो है कानून का रास्ता। तो इन दोनों पे काम करना है और ऐसे हर किसी के लिए काम करना है, और बाकी तो देख ही लीजिएगा कि जनता सबक सिखा देगी, कोई बड़ी बात नहीं है। आप बताएं इस वीडियो में, आप comment जरूर करके बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।